हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स जो आपको मिलते हैं रेडमी और इन्फिनिक्स की तरफ से। इन्फिनिक्स का S5 Pro और रेडमी का 8। दोस्तों वैसे कीमत तो अब थोड़ी बढ़ गई दोनों मोबाइल्स की, क्योंकि सभी की कीमत बढ़ चुकी है। Infinix S5 Pro आपको मिल जाएगा ग्यारह हज़ार में, Redmi 8 नौ हज़ार में। तो दोनों में दो हज़ार का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपके लिए कौन सा अच्छा रहेगा। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं नौ हज़ार में Redmi 8 के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो सबसे पहले मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल और एक दिया गया है कवर जिसकी क्वालिटी नॉर्मल है। इसके बाद मिलता है मोबाइल जो मेरे पास है रेड कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। दोस्तों ये इस मोबाइल का सबसे बेस्ट कलर है। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको रखी हुई मिलती है एक डेटा केबल। डेटा केबल की क्वालिटी अच्छी है, लेंथ भी सही है और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर के अंदर चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो दोस्तों ये सिंपल सा दस वाट का चार्जर है। फास्ट चार्जर तो आपको नहीं दिया गया, लेकिन अच्छी चीज़ ये है ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो आप मार्केट से ख़रीद के एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारा सामान आपको मिलता है नौ हज़ार में Redmi 8 के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप ग्यारह हज़ार खर्च करते हैं तो इन्फिनिक्स के साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं इसमें भी सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं कुछ यूज़र मैनुअल रखे हुए हैं और एक मिलता है नॉर्मल क्वालिटी का कवर। इसके बाद मिलता है स्क्रीन गार्ड जिसको आप खुद से लगा सकते हैं। ये चीज़ इसमें अच्छी है, लेकिन Redmi 8 में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिल जाती है जो ज़्यादा बेटर है। इसके बाद मिलती है एक डेटा केबल जिसकी क्वालिटी अच्छी है, लेंथ भी सही है, लेकिन इसके साथ टाइप सी केबल नहीं दी गई। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये एक चार्जर वाइट कलर में, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो वैसे ही चार्जर आपको मिलता है जैसे Redmi 8 के साथ दिया गया है। तो दोस्तों देखा जाए तो दो चीज़ों का फ़र्क है। Redmi 8 में आपको एक तो टाइप सी केबल मिलती है, दूसरा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और उसकी कीमत 2000 कम है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो ज़्यादा अच्छा सामान आपको Redmi 8 के साथ ही मिलता है Infinix S5 Pro से। तो इस चीज़ में तो Redmi 8 ज़्यादा अच्छा है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है, देखने में दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। रेड कलर Redmi 8 का भी बहुत अच्छा है, Infinix S5 Pro का Green कलर भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन दोनों में आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं और डिज़ाइन की जो क्वालिटी है फिर भी जो आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम देखने को मिलती है वो Redmi 8 में बहुत ज़्यादा मिलती है। डिज़ाइन की क्वालिटी के अंदर इन्फिनिक्स और ज़्यादा अच्छा है Redmi 8 से। इस चीज़ में मुझे इन्फिनिक्स ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि इस पर स्क्रैचेस Redmi 8 के कंपेरिजन में कम आते हैं। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Redmi 8 में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 12 मेगापिक्सल का, दूसरा 2 मेगापिक्सल का। उसी के ठीक नीचे दिया गया है फिंगरप्रिंट स्कैनर और नीचे मिल जाती है रेडमी की ब्रांडिंग। और फ्रंट कैमरा आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल में आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। कैमरे में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स के S5 Pro में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला 48 मेगापिक्सल का है, दूसरा 2 मेगापिक्सल का और तीसरा दिया गया है low light sensor. Front camera है 16 मेगापिक्सल का।
दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इन्फिनिक्स के S5 Pro में भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। बाकी इन दोनों मोबाइल्स में फिर भी ज़्यादा अच्छा कैमरा आपको इन्फिनिक्स में ही मिलता है। कैमरे में Infinix S5 Pro ज़्यादा अच्छा है Redmi 8 से। इसके अलावा दोस्तों बात करें डिस्प्ले के बारे में तो Redmi 8 में आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है सवा छः इंच के आसपास, 6.3 इंच की डिस्प्ले है और Infinix S5 Pro में आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले मिलती है। साइज़ S5 Pro में आपको और ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। I P S H D plus display है Redmi 8 में और I P S full H D plus display है S5 Pro के अंदर। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है उसमें कितना फ़र्क है मैं आपको दिखा देता हूँ, लेकिन उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। Redmi 8 में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। आप ऐसा राइट साइड पे स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं और इन्फिनिक्स में आपको ये नीचे शॉर्टकट दिया गया है और आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। बाकी दोस्तों मुझे ये दोनों मोबाइल्स यूज़र इंटरफेस के अंदर नॉर्मल ही लगे। बस ये आपकी पसंद की बात है कि अंदर से features आइकन्स आपको किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। मुझे इस चीज़ में दोनों नॉर्मल लगे। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। सबसे बड़ा फ़र्क है डिज़ाइन का डिस्प्ले को लेकर। Redmi 8 में नॉच वाली डिस्प्ले है और इन्फिनिक्स में आपको फुल व्यू डिस्प्ले दी गई है। इसमें आपको ना तो कोई नॉच मिलती ना कोई पंच होल कैमरा दिया गया। इसमें आपको ग्यारह हज़ार में पॉपअप कैमरा मिलता है। ये सबसे सस्ता पॉपअप कैमरे वाला मोबाइल है। बाकी दोस्तों अगर आप डिस्प्ले के कलर्स देखेंगे तो वो दोनों में लगभग आपको एक जैसे ही मिलते हैं, दोनों में काफ़ी अच्छे कलर्स हैं। तो डिस्प्ले की क्वालिटी दोनों में सेम है, डिज़ाइन इन्फिनिक्स का अच्छा है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में सिम के ट्रे हैं। दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में आपको charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। Redmi 8 में टाइप सी पोर्ट है, ये इसकी ज़्यादा अच्छी खूबी है। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में मिलते हैं वॉल्यूम के बटन्स, उसी के ठीक नीचे पावर के बटन्स। इसके अलावा ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो Redmi 8 में आपको I R blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं, इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। और इन्फिनिक्स में आपको ऊपर की तरफ पॉपअप कैमरा दिया गया है। बाकी दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स में आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। चौंसठ जी बी में से आपको रेडमी में मिलती है पचास जी बी के आसपास मेमोरी फ्री और इन्फिनिक्स में दी गई है चौवन जी बी के आसपास। तो तकरीबन आपको चार जी बी ज़्यादा मिल जाती है इन्फिनिक्स के अंदर। बाकी इस चीज़ में देखा जाए तो Redmi 8 ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसकी कीमत भी दो हज़ार कम है और स्टोरेज भी आपको उतनी ही मिलती है जितनी इन्फिनिक्स में ग्यारह हज़ार में है। इसके अलावा दोस्तों Redmi 8 में आपको एंड्रॉइड का नाइन पाई वर्जन दिया गया है और एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन आपको मिल जाता है एंड्रॉइड टेन इन्फिनिक्स का S5 Pro में। इस चीज़ में इन्फिनिक्स और ज़्यादा अच्छा है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो इन्फिनिक्स के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार एम एच की, Redmi 8 में पाँच हज़ार एम एच की। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बाकी Redmi 8 आपको और ज़्यादा अच्छा मिल जाता है बैटरी के अंदर। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Redmi 8 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 439 प्रोसेसर और इन्फिनिक्स में आपको दिया गया है मीडियाटेक का P35 processor. अब इस चीज़ में ये दोनों मोबाइल्स नॉर्मल हैं। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका इतना ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। जैसा आप व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं तो, तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी इन दोनों में।
लेकिन दोस्तों हैवी यूज़ के हिसाब से ये दोनों नहीं हैं। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो उस लेवल का प्रोसेसर आपको इन दोनों में नहीं दिया गया। ये दोनों मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से हैं। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ मिलती हैं आपको इन दोनों में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको रेडमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर इन्फिनिक्स पे। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन ज़्यादा, तो डिज़ाइन के अंदर वैसे देखने में तो दोनों अच्छे हैं, ज़्यादा बेटर वैसे मुझे Redmi 8 ही लग रहा है, लेकिन इसकी क्वालिटी जो है बैक पैनल की वो बहुत ज़्यादा हल्की है। इस पर स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाते हैं कवर लगाने के बाद भी। तो मैं आपसे यही सजेस्ट करूँगा अच्छे डिज़ाइन के लिए आप Infinix S5 Pro लीजिएगा। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरा भी आपको ज़्यादा अच्छा इन्फिनिक्स में मिलता है, आप इन्फिनिक्स खरीदिएगा। और अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो आपको इन्फिनिक्स में बहुत अच्छा मिल जाता है, फुल व्यू डिस्प्ले है, कोई नॉच नहीं है, तो इस चीज़ के लिए भी मैं आपको इन्फिनिक्स ही सजेस्ट करूँगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी और मोबाइल की रैम और स्टोरेज, तो ये दो चीज़ आपको Redmi 8 में कम कीमत में ही काफ़ी अच्छी मिल जाती हैं। रैम और स्टोरेज भी इन्फिनिक्स के बराबर है और बैटरी भी और ज़्यादा अच्छी है। इसी के साथ फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट है, टाइप सी केबल भी है। तो अच्छी रैम और स्टोरेज और दूसरा अच्छी बैटरी के लिए आप Redmi 8 खरीदिएगा। लेकिन अगर आपके लिए मोबाइल का डिज़ाइन, मोबाइल का कैमरा और मोबाइल की डिस्प्ले मैटर करती है तो आप Infinix S5 Pro खरीदिएगा इन दोनों मोबाइल्स में। बाकी दोस्तों प्रोसेसर के अंदर ये दोनों ही नॉर्मल हैं। आप मुझे बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे इन दोनों मोबाइल्स में Infinix S5 Pro ज़्यादा पसंद आया, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके साथ जो बेल आइकन है उसे भी दबा दिएगा ताकि नई कंपैरिजन की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।